हेलो नमस्कार, मैं Dr Naval Patel, dermatologist एवं hair transplant surgeon, Aura clinic Raigarh Chhattisgarh. मैं आज चर्चा करने वाला हूं ओपन पोर्स के बारे में। ओपन पोर्स की समस्या आज के डेट में युवा पीढ़ी को, यंग यंग एज वालों को काफ़ी ज़्यादा समस्या देखने मिल रही है। हेलो नमस्कार, मैं Dr Naval Patel, dermatologist एवं hair transplant surgeon, Aura clinic Raigarh Chhattisgarh. मेरे YouTube channels Aura clinic Raigarh को आप सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, क्योंकि इसमें skin, hair, nail, sexual related disease से काफ़ी वीडियोस मैं डेली अपलोड करते रहता हूं, जिससे अगर आपकी किसी भी प्रकार की समस्या आपको आपके दोस्तों या फैमिली में है तो उनको काफ़ी मदद मिल सकती है। आइए हम आज बात करते हैं ओपन पोर्स के बारे में। ओपन पोर्स क्या है, उसकी इलाज कैसे कर सकते हैं, हम रोकथाम कैसे कर सकते हैं, ओपन पोर्स को क्या हम घर पे ही बैठ करके कुछ हद तक मैनेज कर सकते हैं। तो आइए इसके बारे में हम डिटेल में जानते हैं। पहला पॉइंट है कि ओपन पोर्स होते क्या हैं। ओपन पोर्स आपने देखा होगा अधिकतर महिलाओं में, पुरुषों में जो यंग एज वाले ज़्यादा होते हैं, उनके गालों में, नाक, फोरहेड या चिन में छोटे-छोटे रोम छिद्र जो नॉर्मली होते हैं वो बड़े साइज़ के हो जाते हैं। इन पोर्स का अधिकतर बड़ा हो जाना ओपन पोर्स कहलाता है, जो हमारे चेहरे की सुंदरता को खराब कर देता है। ओपन पोर्स अधिकतर सीबेसियस ग्लैंड, जो ऑयल ग्लैंड्स होते हैं, उनकी ओपनिंग के बड़े हो जाने, इर्रेगुलर हो जाने के कारण ये हो जाता है। ओपन पोर्स क्यों बन जाते हैं, इनके मुख्य कारण क्या हो सकते हैं? ओपन पोर्स के बनने के मुख्य कारण हैं जैसे ऑयली स्किन। अगर आपका फेस काफ़ी ऑयली है तो ऑयल आपको सिक्रेशन ज़्यादा हो रहा है, ग्लैंड्स आपके में ज़्यादा एक्टिव हैं। जितना ज़्यादा आपका ऑयली ग्लैंड ज़्यादा एक्टिव रहेगा वो धीरे-धीरे पोर्स खुलते जाएंगे। कई बार गलत क्रीम के इस्तेमाल से आप अपने ग्लैंड्स को प्रॉपर ब्लॉकेज कर देते हैं और वो पोर्स ज़्यादा ओपन हो जाते हैं। जिनका स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है उनको पोर्स बनने की संभावना ज़्यादा रहती है। जो बहुत ज़्यादा धूप में रहते हैं उनको पोर्स बनने की संभावना ज़्यादा होती है। जिनके में बहुत ज़्यादा पिंपल्स बनते हैं उनके में ओपन पोर्स होने की संभावनाएं ज़्यादा होती हैं। जिनका स्किन टी जोन ऑयली है उनको बनने की संभावनाएं ज़्यादा होती हैं। मासिक धर्म के समय जिनको इरेगुलरिटीज़ ज़्यादा होती हैं उनमें बनने की संभावनाएं ज़्यादा होती हैं। इसके साथ में ही ओपन पोर्स उन व्यक्तियों, उन पुरुषों, महिलाओं को भी हो सकती है जिनके में एक जेनेटिक टेंडेंसी होती है, मम्मी पापा या दादा दादी लोगों को भी थी और उनके बच्चों में भी ओपन पोर्स की समस्याएं देखी गई हैं। ये जेनेटिक, फैमिलियल, हेरिडिटरी, इस प्रकार उनमें समस्या देखी जा सकती है। ये हो गया मेन कारण। इन कारण के अलावा क्या कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जो बढ़ा देते हैं, मुख्य कारण नहीं है लेकिन वो उनको एग्रीवेट कर देते हैं ओपन पोर्स को बनने में। ओपन पोर्स को बढ़ने में बढ़ाने वाले जो फैक्टर्स हैं, जैसे हमको पता नहीं रहता है और हम इस्तेमाल करते रहते हैं स्क्रबर का। बहुत ज़्यादा स्क्रबिंग का इस्तेमाल करने से हमारे पोर्स ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं और लार्ज पोर्स बन जाते हैं। गलत फेस वॉश के इस्तेमाल से चेहरे में जब बहुत ज़्यादा ऑयल निकलता है और हम एल्कोहल वाले स्वेप वाइप्स रखे रहते हैं और चेहरे को बार बार रगड़ के पोंछते रहते हैं। ब्यूटी पार्लर्स में बहुत ज़्यादा फेशियल कराते रहते हैं। इन चीज़ों से हमारा पोर्स काफ़ी बड़ा हो जाता है। धूप में लंबे समय तक रहने से, ज़्यादा तनाव लेने से, फास्ट फूड ज़्यादा खाने से, इन चीज़ों से ये सब एग्रीवेट कर सकते हैं हमारे पोर्स को ज़्यादा बनने बढ़ने में। ये पोर्स कैसे, बेसिक इनका मैकेनिज्म कैसा है कि ये बन कैसे जाते हैं। देखिए, हमारे चेहरे में सीबेसियस ग्लैंड्स, ऑयल ग्लैंड्स होती हैं, जहां आपने देखा होगा कि चेहरे में बहुत बारीक छोटे-छोटे बाल होते हैं, उनके नीचे में छोटे-छोटे ऑयल ग्लैंड्स होती हैं। वो ऑयल ग्लैंड्स एक फाइन रोम छिद्र पोर से अपना ऑयल निकालते रहता है। वो निकालना एक नॉर्मल कंडीशन है। जब ये बड़े हो जाते हैं तो उसको ओपन पोर्स कहते हैं। वो जब भी एक्टिविटी उनकी ज़्यादा हो जाती है, पोर्स को हम कोई गलत प्रोडक्ट इस्तेमाल करने से ब्लॉकेज कर देते हैं तो और वहाँ पे धीरे-धीरे उनका सिक्रेशन बढ़ जाता है तो पोर्स धीरे-धीरे बढ़ने लग जाते हैं। दूसरा कारण है कि इलास्टिक टिश्यू हमारी स्किन में धीरे-धीरे कम हो जाती है, इलास्टिसिटी कम हो जाती है, कोलेजन टिश्यूज़ कम हो जाते हैं और सन डैमेज के कारण धीरे-धीरे हमारे स्किन के पोर्स बड़े हो जाते हैं। क्या हम इन पोर्स को बनने से रोक सकते हैं? जी हाँ, इन पोर्स को बनने से हम काफ़ी हद तक हम रोक सकते हैं और इसका इलाज भी काफ़ी अच्छे तरीके से किया जा सकता है। ध्यान में रखने वाली बात यह है कि ओपन पोर्स को आप 100% माने पूरी तरीके से ख़त्म नहीं कर सकते। जी हाँ, कॉस्मेटिकली आप इतना अच्छा कर सकते हैं कि ओपन पोर्स आपके चेहरे को ख़राब ना दिखें, इतना आप कर सकते हैं। कि पहले इसके पॉइंट में मैं बताना चाहूँगा कि ओपन पोर्स को आप कैसे ठीक कर सकते हैं। जैसे पहला है कि फेस वॉश, ओपन पोर वालों को किस प्रकार के फेस वॉश का इस्तेमाल करना चाहिए। ओपन पोर्स वालों को glycolic acid, salicylic acid face wash इस्तेमाल करना चाहिए। डेली दिन में दो बार ग्लाइकोलिक एसिड या सैलिसिलिक एसिड फेस वॉश से चेहरा को जेंटल धोना चाहिए। प्रत्येक दिन धोने के पश्चात में ड्राई वाइप्स, सूखे वाइप्स, कॉटन के टॉवेल, इनका इस्तेमाल करके आपके चेहरे को सिंपल आपको पोंछ लेना है, रगड़ना बिल्कुल भी नहीं है। स्क्रबिंग का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है। हर बार चेहरा धोने के पश्चात में आपको एक अच्छी क्वालिटी का मॉइस्चराइज़र इस्तेमाल करना चाहिए।
पोर्स के ट्रीटमेंट के लिए काफ़ी सारे क्रीम्स अवेलेबल होते हैं, जैसे कि tretinoin, retinols, benzoyl peroxide, adapalene, tazarotene. ध्यान में रखने वाली बात यहाँ है कि किसी भी प्रकार के प्रेगनेंसी और स्तनपान करने वाली महिलाओं को इस प्रकार की क्रीम का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, ये आपके बच्चे को नुकसान कर सकते हैं। इनके साथ में एक रेगुलर रेटिनॉल युक्त मॉइस्चराइजर लगाने से भी आपके ओपन पोर्स काफ़ी कम हो सकते हैं। ये सारे क्रीम आप अपने डर्मेटोलॉजिस्ट की सलाह से ही उपयोग करें। इनके साथ में कुछ अलग थेरेपीज़ हैं, जैसे आप रेगुलर अपने चेहरे में अलग-अलग तरीके के पीलिंग हर महीने में एक बार आप करवा सकते हैं। इन ट्रीटमेंट्स को आपको महीने में एक बार ज़रूर लंबे समय तक, एक साल दो साल तक करवाना चाहिए। साथ ही साथ में आप microdermabrasion, crystal therapy, microneedling, C O two laser, I P L laser, T C A cross, derma roller और बहुत सारे थेरेपीज़ हैं जिनसे आप अपने ओपन पोर्स को काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं। ये हो गया एक डर्मेटोलॉजिस्ट द्वारा सुझाया गया ट्रीटमेंट जिसको आप क्लिनिक में जाके कंसल्ट कर सकते हैं और आपके पोर्स के अकॉर्डिंग आप ट्रीटमेंट ले सकते हैं। साथ ही साथ में कोई भी थेरेपीज़ आप करें, आपको एक अच्छा मॉइस्चराइज़र, एक अच्छा फेस वॉश और आपके स्किन के अकॉर्डिंग सनस्क्रीन उपयोग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप इनका रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो आपके ओपन पोर्स समय के साथ में काफ़ी कम हो जाते हैं। ओपन पोर्स का इस्तेमाल करते वक्त हमको कुछ घरेलू थेरेपीज़ या एडवाइस भी अपनाने चाहिए। जैसे हमको घर में हम जब रहते हैं, इस्तेमाल करते हैं, तो हमें अपने चेहरे को रेगुलर ठंडे पानी से दिन में तीन से चार बार धोना चाहिए। घर में मिलने वाले जैसे aloe vera gel, aloe vera gel को हम अपने स्किन में लगा सकते हैं, पंद्रह बीस मिनट रखने के बाद में धो सकते हैं। अपने चेहरे में दही का इस्तेमाल कर सकते हैं। दही के इस्तेमाल से इनमें ग्लाइकोलिक्स, सिट्रिक, लैक्टिक एसिड होता है जो हमारी स्किन को एक पीलिंग इफेक्ट देता है और हमारे स्किन के पोर्स धीरे-धीरे कम हो सकते हैं। हर दिन ध्यान रखना चाहिए हमको, चेहरे को ढक करके या सनस्क्रीन लगा करके जाना चाहिए। अच्छे मात्रा में पानी पीना चाहिए। बहुत सारे खाने वाली चीज़ें जो हमारे ओपन पोर्स के लिए सही नहीं है, इनको हमको अवॉइड करना चाहिए। जैसे चिकन, मटन, मांस मच्छियाँ, इनका सेवन ज़्यादा नहीं करना चाहिए। मिल्क, डेयरी प्रोडक्ट का इस्तेमाल ज़्यादा नहीं करना चाहिए। चॉकलेट या शुगर वाले फूड का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। ये हमारे बॉडी में glycemic index, sugar, insulin resistance को बढ़ा देते हैं और सीबीएसएस ग्लैंड को बैक्टीरिया, प्रोपियोनिबैक्टीरियम acne ज़्यादा इनसे मिलता है, तो इनके इस्तेमाल को कम से कम करना चाहिए।
ब्यूटी पार्लर वाले चीज़ों का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए। मार्केट में बहुत सारे मिलने वाले स्किन क्रीम, कॉस्मेटिक के इस्तेमाल से आपका ऑयली स्किन या पोर्स बहुत ज़्यादा हो जाएगा। ध्यान में रखना चाहिए, जब भी आप अपनी स्किन में सनस्क्रीन, फाउंडेशन, पाउडर कोई भी चीज़ लगाते हैं, जब आपका काम, ऑफिशियल वर्क, पार्टी, शादी, फंक्शन ये जब ख़त्म हो जाएगा तो तुरंत घर में आके आपको चेहरे को पानी से या फेस वॉश से आपको चेहरे को धो लेना चाहिए। धोने के पश्चात में या तो आप टोनर इस्तेमाल कर सकते हैं, अच्छा मॉइस्चराइज़र और सनस्क्रीन जो आपके फेस को ब्लॉक ना करे, ऐसा आपको इस्तेमाल किया जाना चाहिए। ओपन पोर्स के इलाज के लिए आप मेरे क्लिनिक Aura Clinic Raigarh में भी विजिट कर सकते हैं। ओपन पोर्स रिलेटेड किसी और जानकारी के लिए, किसी ट्रीटमेंट के लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब बटन को दबाना ना भूलें, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो ज़रूर मिलते रहे। धन्यवाद।